नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9। मैं हूं संदीप ग्रोवर और Money9 के खास वीकली शो कंपनीनामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस शो में हम आपको कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी कारोबारी हफ्ते की बड़ी खबरों के साथ साथ विवादों से जुड़ी खबरों के बारे में भी पूरी जानकारी देते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन the radar के जरिए। तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी खबरों के साथ। पहली खबर, इस हफ्ते की शुरुआत में ऐसी खबर थी कि हाल में शेयर बाजार में लिस्ट हुई कंपनी Mamaearth की parent company Honasa consumer care के कर्मचारी इस हफ्ते ब्लॉक डील के जरिए अपने शेयर बेच सकते हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी के कर्मचारी इस डील के जरिए करीब डेढ़ सौ करोड़ रुपए के ईसॉप्स यानी एम्प्लॉय स्टॉक ओनरशिप प्लान के तहत जारी हुए शेयर बेच सकते हैं। ये ब्लॉक डील शेयर की पिछले शुक्रवार की क्लोजिंग चार सौ पचहत्तर रुपये दस पैसे से करीब पाँच से सात फीसदी डिस्काउंट पर हो सकती है। डिस्काउंट पर शेयर बिक्री की खबर से अट्ठाईस नवंबर को Honasa Consumer Care का शेयर पौने सात फीसदी की गिरावट के साथ चार सौ तिरालीस रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। दूसरी खबर, दुनिया के दिग्गज निवेशक वॉरेन बफे की कंपनी Berkshire Hathaway ने Paytm में अपनी बाकी बची पूरी हिस्सेदारी बेच दी है। बीते शुक्रवार यानी चौबीस नवंबर को हुई ब्लॉक डील में Berkshire Hathaway की यूनिट बीएच इंटरनेशनल होल्डिंग्स ने Paytm के करीब डेढ़ करोड़ शेयर बेचे हैं। आठ सौ सतहत्तर रुपये बीस पैसे के औसत भाव पर हुई इस डील की वैल्यू करीब तेरह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए आंकी गई है। सितंबर अंत तक बीएच इंटरनेशनल होल्डिंग्स के पास Paytm की करीब ढाई फीसदी हिस्सेदारी थी। इस ब्लॉक डील में दो विदेशी निवेशकों ने हिस्सेदारी खरीदी है, जिनके नाम हैं कॉप्थेल मॉरिशस इन्वेस्टमेंट, जिसने करीब सवा एक फीसदी, और गिसैलो मास्टर फंड, जिसने करीब पौने एक फीसदी हिस्सेदारी खरीदी है। अट्ठाईस नवंबर को Paytm का शेयर करीब पौने एक फीसदी की गिरावट के साथ आठ सौ सतासी रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। तीसरी खबर, IDBI Bank को लेकर इस हफ्ते दो खबरें आई। पहली ये कि इस बैंक की प्रमोटर कंपनी LIC के चेयरमैन ने विनिवेश के बाद भी इस बैंक में कुछ हिस्सेदारी बनाए रखने की यानी कि होल्ड करने की इच्छा जाहिर की है। ऐसा इसलिए क्योंकि LIC अपनी हिस्सेदारी के जरिए बैंक इंश्योरेंस का फायदा लेना चाहती है। दरअसल बैंक इंश्योरेंस में IDBI Bank LIC का नंबर वन पार्टनर है और इस पार्टनरशिप, पार्टनरशिप को जारी रखने के लिए LIC कुछ हिस्सा अपने पास रखना चाहती है। अट्ठाईस नवंबर को IDBI Bank का शेयर दो फीसदी की मजबूती के साथ इकसठ रुपये पचासी पैसे के स्तर पर और LIC का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। तीस नवंबर को खबर आई कि सरकार ने IDBI Bank के विनिवेश के लिए एसेट वैल्यूअर नियुक्त करने के लिए दोबारा बोलियां मंगवाई हैं। पिछले हफ्ते हमने आपको बताया था कि सरकार ने IDBI Bank के एसेट वैल्यूअर की नियुक्ति के लिए जारी बिड को कैंसिल कर दिया है। सरकार के मुताबिक इस बिड को अच्छा रिस्पांस नहीं मिला था, जिस वजह से इसे दोबारा लाने का फैसला लिया गया था। आपको बता दें कि इस बैंक में सरकार LIC के साथ मिलकर अपनी करीब इकसठ फीसदी हिस्सेदारी बेचना चाहती है। LIC के पास करीब उनचास फीसदी और सरकार के पास इस बैंक की पैंतालीस फीसदी हिस्सेदारी है। तीस नवंबर को IDBI Bank का शेयर करीब एक फीसदी की बढ़त के साथ बासठ रुपये पचास पैसे के स्तर पर बंद हुआ था।
चौथी खबर, नकदी के संकट से जूझ रही low cost airline company SpiceJet के प्रमोटर और सीएमडी अजय सिंह करीब 10 करोड़ डॉलर का फंड जुटाने की कोशिश में लगे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक फंडिंग जुटाने के लिए अजय सिंह की कई सारे क्रेडिट फंड्स के साथ बातचीत चल रही है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर उनको सफलता मिली तो कंपनी में नई इक्विटी आ सकती है। साथ ही इस रकम से प्रमोटर के कर्ज का कुछ हिस्सा भी चुकाया जा सकता है। 28 नवंबर जब ये खबर आई तो SpiceJet का शेयर ढाई फीसदी से ज्यादा की बढ़त के साथ चवालीस रुपये इक्यासी पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। पांचवी खबर, बुधवार 29 नवंबर को सरकारी company Indian renewable energy development agency यानी IREDA के IPO के तहत जारी हुए शेयरों की लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग शानदार रही। लिस्टिंग के दिन एनएसई पर IREDA का शेयर पचास रुपए के भाव पर खुला, यानी कि बत्तीस रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले छप्पन फीसदी से ज्यादा के प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई। असल में इस IPO को निवेशकों से काफी शानदार रिस्पांस मिला था। यह IPO कुल अड़तीस दशमलव आठ गुना सब्सक्राइब हुआ था। इस IPO से कंपनी ने करीब 2150 करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। 29 नवंबर को कारोबार के अंत पर IREDA का शेयर पचास रुपए के ओपनिंग प्राइस से 20 फीसदी ऊपर साठ रुपए पर और बत्तीस रुपए के इशू प्राइस से साढ़े सतासी फीसदी प्रीमियम पर बंद हुआ था। छठी खबर, देश की तीसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी Vodafone Idea को लेकर सरकार ने साफ किया है कि फिलहाल इस कंपनी में सरकार की हिस्सेदारी बेचने की कोई योजना नहीं है। दरअसल 20 नवंबर को Vodafone Idea के शेयर ने पंद्रह रुपये पांच पैसे की बावन हफ्ते की ऊंचाई को छुआ था। शेयर में आए उछाल को देखते हुए दूरसंचार विभाग यानी डीओटी चाहता है कि सरकार Vodafone Idea में अपनी कुछ हिस्सेदारी बेचकर राजस्व हासिल करे, लेकिन निवेश और सार्वजनिक संपत्ति प्रबंधन विभाग यानी दीपम ने ये साफ कर दिया है कि सरकार की फिलहाल Vodafone Idea में अपनी हिस्सेदारी बेचने की कोई योजना नहीं है। नौ महीने पहले यानी फरवरी 2023 में सरकार ने स्पेक्ट्रम फीस के बकाया भुगतान के ब्याज से जुड़ी सोलह हजार एक सौ तैंतीस करोड़ रुपए की राशि को इस कंपनी की तैंतीस दशमलव चार चार फीसदी हिस्सेदारी में बदलने का समझौता किया था। बुधवार की क्लोजिंग के हिसाब से सरकार की हिस्सेदारी की वैल्यू चौबीस हजार तीन सौ करोड़ रुपए के करीब बनती है, जो सोलह हजार एक सौ तैंतीस करोड़ रुपए की निवेश राशि से करीब इक्यावन फीसदी ऊपर है। उनतीस नवंबर को Vodafone Idea का शेयर करीब आधा फीसदी गिरकर तेरह रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। सातवीं खबर, एक रिपोर्ट के अनुसार Bharti Telecom अब तक का सबसे बड़ा रूपी बॉन्ड इशू लाने की योजना बना रही है। इस बॉन्ड इशू के जरिए कंपनी करीब आठ हजार करोड़ रुपए जुटा सकती है। इस इशू के जरिए दो, तीन और पांच साल के बॉन्ड्स के लिए बोलियां मंगवाई जा सकती हैं। अगर ये इशू सफल रहा तो Bharti Telecom का सबसे बड़ा रूपी बॉन्ड इशू होगा। लोकल मार्केट में कंपनी की ओर से पिछले एक साल में ये पहला इशू होगा। इससे पहले दिसंबर 2022 में कंपनी ने तीन साल के नोट्स के जरिए तीन हजार दो सौ करोड़ रुपए की रकम जुटाई थी। उनतीस नवंबर को भारती एयरटेल का शेयर करीब एक फीसदी की बढ़त के साथ नौ सौ पचानवे रुपए के स्तर पर बंद हुआ था, पर दिन के दौरान कंपनी ने पहली बार एक हजार रुपए का स्तर भी पार किया था।
आठवीं खबर, बुधवार 29 नवंबर को फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म Zomato के कुल उनतीस दशमलव सात करोड़ शेयरों की कई सारी ब्लॉक डील हुई। इन ब्लॉक डील्स के जरिए चीन के एंट ग्रुप की सहायक कंपनी अलीपे सिंगापुर होल्डिंग ने Zomato में अपनी करीब तीन दशमलव चार फीसदी हिस्सेदारी बेच दी है। ये ब्लॉक डील एक सौ बारह रुपये के औसत भाव पर हुई, जिसकी वैल्यू तीन हजार तीन सौ छब्बीस दशमलव चार करोड़ रुपए आंकी गई है। आपको बता दें कि Alibaba Group की अपनी दो सहयोगी कंपनियों एंटफिन सिंगापुर होल्डिंग और अलीपे सिंगापुर होल्डिंग के जरिए Zomato की कुल नौ दशमलव आठ तीन फीसदी हिस्सेदारी थी। बुधवार उनतीस नवंबर को इस ब्लॉक डील के बाद Zomato का शेयर चार फीसदी से ज्यादा की तेजी के साथ एक सौ उन्नीस रुपये बीस पैसे की ऊंचाई तक पहुंच गया था और दिन के दौरान मार्केट कैप एक लाख करोड़ के पार चली गई थी। पर कारोबार का अंत यानी क्लोजिंग करीब साढ़े तीन फीसदी की बढ़त के साथ एक सौ सत्रह रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर हुआ। नौवीं खबर, दुबई में हेडक्वार्टर हॉस्पिटल चेन चलाने वाली कंपनी Aster DM Healthcare ने अपनी खाड़ी देशों के कारोबार Aster DM Healthcare FZC को अलग करने और उसमें हिस्सेदारी अल्फा जीसीसी होल्डिंग्स को बेचने का ऐलान किया है। ये हिस्सेदारी एक दशमलव शून्य शून्य एक अरब डॉलर या करीब आठ हजार एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए में बेची जाएगी। ये हिस्सेदारी एस्टर डीएम के भारतीय प्रमोटर यानी मूपन परिवार और दुबई के एक कंसोर्टियम फज्र कैपिटल को बेची जा रही है। डील पूरी होने के बाद मूपन परिवार के पास गल्फ एंटिटी की पैंतीस फीसदी और फज्र कैपिटल के पास पैंसठ फीसदी हिस्सेदारी होगी। इस डील से मिलने वाली रकम में से एस्टर डीएम हेल्थकेयर को नब्बे दशमलव तीन करोड़ डॉलर मिलेंगे और इस रकम में से ज़्यादातर फंड्स का इस्तेमाल कंपनी के शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देने में किया जाएगा, जिसके लिए बोर्ड की मंजूरी आना अभी बाकी है। यही कारण है कि बुधवार उनतीस नवंबर को एस्टर डीएम हेल्थकेयर के शेयर में दिन के दौरान बीस फीसदी का ऊपरी सर्किट लग गया था और शेयर ने तीन सौ निन्यानवे रुपये पंद्रह पैसे की नई ऊंचाई को छुआ था। हालांकि क्लोजिंग करीब सवा अठारह फीसदी की बढ़त के साथ तीन सौ तिरानवे रुपये के स्तर पर देखने को मिली थी। दसवीं खबर, मंगलवार अट्ठाईस नवंबर को Philips Carbon Black लिमिटेड यानी पीसीबीएल के बोर्ड ने एक्वा फार्म केमिकल्स को तीन हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए की रकम में खरीदने की मंजूरी दे दी है। यह अधिग्रहण वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस की चौथी तिमाही में पूरा होने का अनुमान है। स्टॉक एक्सचेंजों को दी गई जानकारी के मुताबिक इस सौदे की फंडिंग कंपनी खुद के पैसों के अलावा कर्ज लेकर करेगी, जो कि सहयोगी कंपनियां भी उठा सकती हैं। इस अधिग्रहण से कंपनी की वाटर ट्रीटमेंट और ऑयल एंड गैस केमिकल्स के ग्लोबल स्पेशलिटी सेगमेंट्स में एंट्री होगी। कंपनी का मानना है कि multi platform global speciality chemical business portfolio स्थापित करने के लिए जो विजन तैयार किया गया था, उसकी तरफ ये कंपनी का पहला माइलस्टोन है। उनतीस नवंबर को Philips Carbon Black का शेयर पाँच फीसदी की मजबूती के साथ दो सौ छियासठ रुपये नब्बे पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। ग्यारहवीं खबर, गुरुवार तीस नवंबर को टाटा समूह की कंपनी Tata Technologies के IPO के तहत जारी हुए शेयरों की लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग धमाकेदार रही। लिस्टिंग के दिन ये शेयर एनएसई और बीएसई दोनों एक्सचेंजों पर बारह सौ रुपए के भाव पर खुला, यानी कि पाँच सौ रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले एक सौ चालीस फीसदी के प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई। असल में इस IPO को निवेशकों से रिकॉर्ड तोड़ रिस्पॉन्स मिला था। यह IPO कुल सत्तर गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ था। इस IPO से कंपनी ने करीब तीन हजार बयालीस करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। तीस नवंबर को कारोबार के अंत पर Tata Tech का शेयर बारह सौ रुपए के ओपनिंग प्राइस से करीब साढ़े दस फीसदी ऊपर तेरह सौ छब्बीस रुपये सत्तर पैसे पर और पाँच सौ रुपये के इशू प्राइस से करीब एक सौ पैंसठ फीसदी के प्रीमियम पर बंद हुआ था। बारहवीं खबर, गुरुवार 30 नवंबर को ही Gandhar Oil Refinery के IPO के शेयरों की भी लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग दमदार रही। लिस्टिंग के दिन ये शेयर एनएसई पर दो सौ अट्ठानवे रुपए के भाव पर खुला, यानी कि एक सौ उनहत्तर रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले छिहत्तर दशमलव तीन फीसदी के प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई। असल में इस IPO को निवेशकों से काफी अच्छा रिस्पांस मिला था। यह IPO कुल साढ़े पैंसठ गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ था। इस IPO से कंपनी ने करीब 500 करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। 30 नवंबर को कारोबार के अंत पर Gandhar Oil Refinery का शेयर दो सौ अठानवे रुपए के ओपनिंग प्राइस से करीब सवा एक फीसदी ऊपर तीन सौ एक रुपये पचपन पैसे पर और एक सौ उनहत्तर रुपए के इशू प्राइस से करीब साढ़े अठहत्तर फीसदी प्रीमियम पर बंद हुआ था। तेरहवीं खबर, गुरुवार 30 नवंबर को ही फेडरल बैंक की एनबीएफसी कारोबार से जुड़ी company Fedbank Financial Services के IPO के शेयरों की भी लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग एकदम फीकी रही, एकदम ठंडी रही। लिस्टिंग के दिन एनएसई पर यह शेयर एक सौ अड़तीस रुपए के भाव पर खुला, यानी कि एक सौ चालीस रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले एक दशमलव चार फीसदी डिस्काउंट पर लिस्टिंग हुई। दरअसल इस IPO को निवेशकों से रिस्पांस भी कुछ खास नहीं मिला था। यह IPO कुल दो दशमलव दो गुना ही सब्सक्राइब हुआ था। इस IPO से कंपनी ने करीब एक हजार बानवे करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। तीस नवंबर को कारोबार के अंत पर Fedbank Financial Services का शेयर एक सौ अड़तीस रुपए के ओपनिंग प्राइस से करीब एक फीसदी ऊपर एक सौ उनचालीस रुपए तीस पैसे पर एक सौ चालीस रुपए के इशू प्राइस से करीब आधा फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। अगली खबर, अमेरिका की होम अप्लायंसेस बनाने वाली सबसे बड़ी कंपनी वर्लपूल कॉरपोरेशन ने गुरुवार को अपने भारतीय कारोबार Whirlpool of India में हिस्सा बेचने की घोषणा की है। यह हिस्सा बिक्री अगले साल तक यानी 2024 में की जाएगी, जिसके जरिए 24 फीसदी तक हिस्सेदारी बेची जाएगी। फिलहाल वर्लपूल कॉरपोरेशन की भारतीय इकाई Whirlpool of India में पचहत्तर फीसदी हिस्सेदारी है और इस हिस्सा बिक्री के बाद वर्लपूल कॉरपोरेशन की इसमें मेजॉरिटी हिस्सेदारी होल्ड करने की मंशा है। इस हिस्सेदारी को बेचकर कंपनी कर्ज कम करना चाहती है। इससे पहले कंपनी ने 2023 की चौथी तिमाही के अंत तक 50 करोड़ डॉलर के लोन के भुगतान की घोषणा की थी और इस बार का कर्ज भुगतान पहले की घोषणा से अलग है। 30 नवंबर को Whirlpool of India के शेयर में आखिरी एक घंटे में खरीदारी के दम पर करीब सवा दो फीसदी की बढ़त के साथ पंद्रह सौ अस्सी रुपए के स्तर पर क्लोजिंग देखने को मिली थी। पंद्रहवीं खबर, शुक्रवार एक दिसंबर को Flair Writing Industries के IPO के शेयरों की लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग अच्छी रही। लिस्टिंग के दिन ये शेयर एनएसई पर पाँच सौ एक रुपए के भाव पर खुला, यानी कि तीन सौ चार रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले करीब पैंसठ फीसदी के प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई। असल में इस IPO को निवेशकों से काफी अच्छा रिस्पांस मिला था। यह IPO कुल उनचास गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ था। इस IPO से कंपनी ने करीब पाँच सौ तिरानवे करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। एक दिसंबर को कारोबार के अंत पर फ्लेयर राइटिंग का शेयर पाँच सौ एक रुपए के ओपनिंग प्राइस से दस फीसदी नीचे चार सौ पचास रुपए नब्बे पैसे पर और तीन सौ चार रुपए के इशू प्राइस से करीब अड़तालीस फीसदी प्रीमियम पर बंद हुआ था।
सोलहवीं खबर, सज्जन जिंदल की अगुवाई वाले JSW Group ने ऑटो सेक्टर में एंट्री कर ली है। कंपनी ने MG Motor India में हिस्सेदारी खरीदी है। चीन की प्रमुख ऑटो कंपनी SAIC मोटर और भारत के JSW Group ने एक जॉइंट वेंचर किया है। इस समझौते के तहत JSW Group ने MG Motor India में पैंतीस फीसदी हिस्सेदारी खरीदी है। कंपनीनामा के नब्बेवें एपिसोड में हमने आपको बताया था कि JSW Group अगले दो महीने में MG Motor India में खरीदारी करने की शुरुआत कर सकती है। एक दिसंबर को JSW होल्डिंग्स का शेयर ढाई फीसदी की मजबूती के साथ पाँच हजार एक सौ उनचालीस रुपये दस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। तो ये थी बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है, हमारे खास सेगमेंट ऑन the radar के जरिए, और आपको ले चलते हैं पहली खबर की ओर। बीते वीकेंड पर प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने DLF के गुड़गांव में स्थित हेडक्वार्टर्स की तलाशी ली है। हालांकि इस तलाशी का DLF के वित्तीय खातों से कोई लेना देना नहीं है। इस तलाशी में ईडी के अधिकारियों का DLF की ओर से सुपरटेक से खरीदी गई जमीन से जुड़े दस्तावेजों के ऊपर फोकस था। साथ ही इस मामले में गोपाल कंडा की इन्वॉल्वमेंट पर भी ईडी का फोकस था, जो कि हरियाणा की राजनीति में एक बड़ा चेहरा है। 28 नवंबर को DLF का शेयर करीब आधा फीसदी गिरकर पर दिन के निचले स्तर से एक फीसदी से ज्यादा की रिकवरी के साथ छह सौ सत्ताईस रुपये पच्चीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। दूसरी खबर, Adani Group इस हफ्ते दो खबरों के चलते फोकस में रहा। पहली खबर यह थी कि उत्तराखंड टनल हादसे पर Adani समूह ने एक बयान जारी कर कहा है कि उसका इस टनल के निर्माण से किसी भी तरह का कोई लेना देना नहीं है। ग्रुप ने कहा कि कुछ तत्व भ्रामक जानकारियों का प्रसार कर ग्रुप की इमेज को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। Adani Group ने कहा कि टनल का निर्माण करने वाली कंपनी में समूह का किसी भी तरह का शेयर नहीं है। दूसरी खबर यह थी कि सुप्रीम कोर्ट ने बीते शुक्रवार को Adani हिंडनबर्ग मामले की जांच पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, लेकिन सुनवाई के दौरान कोर्ट की ओर से आई टिप्पणियों से निवेशकों में ये उम्मीद जग गई है कि फैसला Adani समूह के पक्ष में आ सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि कोर्ट ने मार्केट रेगुलेटर सेबी से कहा कि उसके पास Adani Group के खिलाफ कोई सबूत नहीं है। इस खबर के आने के बाद Adani समूह के शेयरों में मंगलवार 28 नवंबर को 20% तक का भारी उछाल देखने को मिला। इस उछाल के चलते Adani समूह के मार्केट कैप में एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का इजाफा हो गया। यही नहीं, इस उछाल की वजह से समूह के एक निवेशक जीक्यूजी पार्टनर्स ने तीन हजार करोड़ रुपए का मुनाफा बना लिया। सबसे ज्यादा बीस फीसदी का उछाल Adani टोटल के शेयर में देखने को मिला और Adani पावर के शेयर ने चार सौ चौसठ रुपए चालीस पैसे का रिकॉर्ड उच्चतम स्तर भी छुआ। तीसरी खबर, देश की सबसे बड़ी IT company Tata consultancy services यानी TCS के लिए एक अच्छी और एक बुरी खबर आई। बुरी खबर यह थी कि अमेरिका के डलास स्थित टेक्सास फेडरल कोर्ट की एक ज्यूरी ने डीएक्ससी टेक्नोलॉजी के ट्रेड सीक्रेट चुराने के केस में कंपनी को दोषी माना है। इसके लिए TCS पर 21 करोड़ डॉलर यानी करीब एक हज़ार सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए का जुर्माना लग सकता है। TCS ने अपने बयान में कहा कि वह पूरे सम्मान के साथ ज्यूरी के इस फैसले से असहमति दर्ज करती है। पर इस खराब खबर के बावजूद TCS का शेयर दिन के निचले स्तर से रिकवरी के बाद आधा फीसदी की बढ़त लेकर तीन तिहत्तर रुपये तीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ, क्योंकि अच्छी खबर ये थी कि TCS ने अपने करीब सत्रह हज़ार करोड़ रुपए के बायबैक प्लान की डेट्स और एंटाइटलमेंट रेशो का ऐलान कर दिया है। कंपनी के शेयरों का बायबैक एक दिसंबर से शुरू होगा और सात दिसंबर को बंद होगा। इसके लिए प्रति शेयर कीमत चार हज़ार एक सौ पचास रुपये तय की गई थी। रिटेल निवेशक अपने छह शेयरों में से एक शेयर को टेंडर कर पाएंगे, यानी कि इंटाइटलमेंट रेशो करीब सत्रह फीसदी तय की गई है। दूसरे शेयर होल्डर्स अपने 209 शेयरों में से दो शेयर ही टेंडर कर पाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि टाटा ग्रुप की दो होल्डिंग कंपनियां टाटा सन्स और टाटा इन्वेस्टमेंट भी इस बायबैक में हिस्सा लेने जा रही हैं। इस बायबैक में टाटा सन्स करीब बारह हज़ार दो सौ चौरासी करोड़ रुपए के दो दशमलव नौ छह करोड़ शेयरों को टेंडर करेगी। चौथी खबर, रियल एस्टेट और टेक्सटाइल कारोबार से जुड़ी कंपनी Raymond के सीएमडी गौतम सिंघानिया ने कंपनी के बोर्ड और कर्मचारियों को मेल लिखकर आश्वस्त किया है कि कंपनी में सब कुछ ठीक चल रहा है। असल में सिंघानिया ने तेरह नवंबर को अपनी पत्नी नवाज मोदी से अलग होने का यानी कि तलाक लेने का ऐलान किया था। इस पारिवारिक विवाद की वजह से Raymond के शेयरों को काफी नुकसान हुआ है। गौतम सिंघानिया की ओर से आश्वासन के बावजूद अट्ठाईस नवंबर को Raymond का शेयर साढ़े चार फीसदी की गिरावट के साथ एक हज़ार पाँच सौ चौहत्तर रुपये पचास पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। पांचवी खबर, Dabur के प्रमोटर बर्मन परिवार की ओर से Religare Enterprises के अधिग्रहण के लिए लाए गए ओपन ऑफर से जुड़े मामले में हर हफ्ते कोई नया अपडेट आता है। इस हफ्ते खबर ये थी कि बर्मन परिवार ने कहा है कि Religare Enterprises के बोर्ड को कंपनी के लिए उनकी ओपन ऑफर को ठुकराने का कोई अधिकार नहीं है। कंपनी के वकीलों ने एक बयान में कहा कि रेलिगेयर के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को सिर्फ ये अधिकार है कि वो शेयरधारकों को सलाह दे सकें। आपको बता दें कि बर्मन परिवार की Religare Enterprises में इक्कीस फीसदी हिस्सेदारी है और वो अतिरिक्त छब्बीस फीसदी हिस्सेदारी के लिए दो हज़ार दो सौ करोड़ रुपए का ओपन ऑफर लेकर आए हैं। उनतीस नवंबर को Religare Enterprises का शेयर करीब एक फीसदी की कमजोरी के साथ दो सौ सोलह रुपये पचास पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। छठी खबर, आयकर विभाग ने हिंदुजा समूह के चेयरमैन अशोक हिंदुजा और हिंदुजा ग्लोबल सोल्यूशन के मुंबई स्थित ठिकानों पर सर्वे किया है। एक न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार यह सर्वे टैक्स चोरी के मामले की जांच के तहत किया गया है। हालांकि इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है। उनतीस नवंबर जब यह खबर आई तो हिंदुजा ग्लोबल सोल्यूशन का शेयर पौने एक फीसदी की बढ़त के साथ नौ सौ पचपन रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। सातवीं खबर, उनतीस नवंबर यानी बुधवार को एथर इंडस्ट्रीज ने स्टॉक एक्सचेंजों को जानकारी दी कि कंपनी के सूरत स्थित केमिकल कारखाने में आग लग गई है। आग लगने से पच्चीस कर्मचारियों के घायल होने की खबर सामने आई है। हालांकि राहत की बात यह है कि आग लगने की वजह से कंपनी के किसी कर्मचारी की मौत नहीं हुई है। बुधवार उनतीस नवंबर को एथर इंडस्ट्रीज का शेयर पौने नौ फीसदी की गिरावट के साथ आठ सौ सत्ताईस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। आठवीं खबर, कर संकट में फंसी एयरलाइन कंपनी Go First की ओर से अलग अलग मामलों में फंसे करीब बारह हजार करोड़ रुपए की वसूली के लिए कर्ज लेने की खबर सामने आई है। यानी कंपनी के पास केस लड़ने के लिए भी पैसे नहीं हैं और इसके लिए कंपनी बैंकों से अलग से कर्ज की मांग कर सकती है। रिपोर्ट के मुताबिक Go First की तरफ से प्लान सौंपे जाने के बाद बैंक उस पर जनवरी से पहले फैसला ले सकते हैं। आपको बता दें कि ये एयरलाइन बीते मई से बंद पड़ी हुई है, जिसे खरीदने के लिए किसी भी खरीदार ने बोली जमा नहीं की है, जिस वजह से अब इस कंपनी का लिक्विडेशन किया जाएगा। 30 नवंबर को Go First में करीब 33 फीसदी हिस्से वाली promoter group company Bombay Burma का शेयर करीब डेढ़ फीसदी गिरकर एक हजार तीन सौ चौहत्तर रुपये अस्सी पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। नौवीं खबर, बुधवार 29 नवंबर की शाम को Thomas Cook ने ऑफर फॉर सेल यानी ओएफएस के जरिए साढ़े आठ फीसदी हिस्सा बेचने की घोषणा की। इस ओएफएस के लिए एक सौ पच्चीस रुपये प्रति शेयर का फ्लोर प्राइस तय किया गया था, जो कि बुधवार की एक सौ अट्ठावन रुपये चालीस पैसे की क्लोजिंग से करीब इक्कीस फीसदी के डिस्काउंट पर था। तीस नवंबर को Thomas Cook का शेयर पाँच फीसदी के निचले सर्किट पर बंद हुआ था, पर इस इशू का नॉन रिटेल यानी संस्थागत निवेशकों का हिस्सा दो सौ सत्तानवे फीसदी बढ़ा था, जिसका इंडिकेटिव प्राइस एक सौ पैंतीस रुपये पैंतालीस पैसे प्रति शेयर तय किया गया था। एक दिसंबर को खुले रिटेल निवेशकों के हिस्से को भी अच्छा रिस्पांस मिला। रिटेल निवेशकों का हिस्सा तीन गुना से ज्यादा भरा था। एक दिसंबर को भी Thomas Cook का शेयर दो फीसदी से ज्यादा की गिरावट के साथ एक सौ सैंतालीस रुपये तीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। चलिए, तो ये थी कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें। आइए अब बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की, स्टार्टअप अपडेट में, और पहली खबर की ओर चलते हैं। एडटेक कंपनी Byju's को लेकर इस हफ्ते तीन खबरें आई। पहली खबर ये थी कि कंपनी ने जिन्नी थटिल को प्रमोट कर चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर यानी सीटीओ बना दिया है। थटिल इससे पहले कंपनी में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट इंजीनियरिंग थे। इससे पहले कंपनी ने अपने बिजनेस रिस्ट्रक्चरिंग प्लान के तहत इस पद से अनिल गोयल को हटा दिया था। दूसरी खबर ये थी कि सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी यानी सीसीपीए ने ऑनलाइन आईएएस कोचिंग के एक कथित रूप से गुमराह करने वाले ऐड के मामले में Byju's पर 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। सीसीपीए ने कहा कि Byju's ऐड में किए गए इस दावे को साबित करने में नाकाम रही कि उसके कोचिंग से चयनित अभ्यर्थियों की संख्या में पिछले सात साल में पांच गुना बढ़त हुई है। उनतीस नवंबर को खबर आई कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई ने Byju's के खिलाफ इंसॉल्वेंसी प्रक्रिया शुरू की है। बीसीसीआई ने नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल यानी एनसीएलटी में Byju's की parent company Think and Learn के खिलाफ मामला दर्ज किया है। करीब डेढ़ सौ करोड़ रुपए की स्पॉन्सरशिप की रकम के डिफॉल्ट करने के मामले में Byju's पर यह कार्रवाई की गई है। इस मामले में 22 दिसंबर को एनसीएलटी में सुनवाई होगी। दूसरी खबर, डिजिटल पेमेंट कंपनी PhonePe जल्द अपने ग्राहकों को पर्सनल लोन भी देना शुरू करेगी। PhonePe अगले साल के पहले महीने यानी जनवरी तक अपने प्लेटफॉर्म पर कंज्यूमर लेंडिंग फीचर शुरू करेगी। इससे PhonePe यूजर्स अपनी फंडिंग जरूरतों के लिए PhonePe से आसान और त्वरित तरीके से पर्सनल लोन ले सकेंगे। लेंडिंग सर्विस के लिए PhonePe बैंकों और एनबीएफसी कंपनियों के साथ बातचीत कर रही है। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में PhonePe का कुल रेवेन्यू दो हज़ार नौ सौ चौदह करोड़ रुपए रहा, जो सालाना आधार पर पिछले साल के मुकाबले सतहत्तर फीसदी ज्यादा है। तीसरी खबर, फिनटेक यूनिकॉर्न BharatPe ने पहली बार अक्टूबर 2023 में पॉजिटिव एबिटडा यानी कामकाजी मुनाफा हासिल किया है। इस दौरान इसका एक साल का रेवेन्यू इकतीस फीसदी बढ़कर एक हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए पहुंच गया है। साथ ही खबर यह भी थी कि BharatPe के को फाउंडर अश्नीर ग्रोवर पर दिल्ली हाईकोर्ट ने दो लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। कंपनी के खिलाफ सोशल मीडिया पर लगातार पोस्ट करने की वजह से ग्रोवर पर यह जुर्माना लगाया गया है। हालांकि अश्नीर ग्रोवर ने इसके लिए कोर्ट से माफी भी मांग ली है। कोर्ट के आदेश के पालन न करने पर जस्टिस रेखा पल्ली ने ग्रोवर को फटकार भी लगाई है। चौथी खबर, हॉस्पिटैलिटी टेक प्लेटफॉर्म ओयो ने सेल्फ ऑपरेटेड होटल्स की फिर से शुरुआत की है। कंपनी ने यह मॉडल 2020 में बंद कर दिया था। इन होटल्स का प्रबंधन ओयो के ऐप और वेबसाइट से किया जाता है। हालांकि कंपनी इसके लिए कुछ रियल एस्टेट डेवलपर्स के साथ पार्टनरशिप भी करने वाली है। पांचवी खबर, ऑनलाइन एग्रीगेटर स्विगी के फूड डिलीवरी बिजनेस में मौजूदा वित्त वर्ष की पहली छमाही में करीब सत्रह फीसदी की बढ़त देखने को मिली है। कंपनी के सबसे बड़े निवेशक प्रोसेस ने यह जानकारी दी है। प्रोसेस के मुताबिक इस दौरान स्विगी ने करीब बारह हजार करोड़ रुपए के ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू या जीएमवी की डिलीवरी की है। छठी खबर, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी स्टार्टअप पेयू अगले 12 महीने के अंदर IPO ला सकती है। कंपनी के प्रमुख इन्वेस्टर प्रोसेस के सीईओ एरविन टू ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि मौजूदा वित्त वर्ष की पहली छमाही में कंपनी का पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर यानी पीएसपी रेवेन्यू पंद्रह फीसदी बढ़कर इक्कीस दशमलव एक करोड़ डॉलर तक पहुंच गया है। सातवीं खबर, पूर्व क्रिकेटर एम एस धोनी ने बेंगलुरु के देसी फिटनेस इक्विपमेंट स्टार्टअप तगड़ा रहो में निवेश किया है। हालांकि कंपनी ने निवेश की रकम और वैल्यूएशन को साझा नहीं किया है, लेकिन आपको बता दें कि तगड़ा रहो के इक्विपमेंट और ट्रेनिंग प्रोग्राम का इस्तेमाल Lucknow super giants, Haryana Steelers और द नेशनल क्रिकेट एकेडमी जैसी प्रोफेशनल टीम्स और इंस्टीट्यूशन की ओर से होता है। इसी के साथ खबरों का सिलसिला यहीं खत्म करते हैं। उम्मीद है आपको कंपनीनामा का इस हफ्ते का एपिसोड अच्छा लगा होगा और इससे आपको कॉर्पोरेट जगत के साथ साथ स्टार्टअप जगत का पूरे हफ्ते का अपडेट मिल गया होगा। आपको हमारा इस हफ्ते का शो कैसा लगा, अपना फीडबैक, अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा अपने कमेंट्स के जरिए। तो अगले शनिवार की शाम को इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9 और हाँ, पर्सनल फाइनेंस और बिजनेस जगत से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों को जानने पढ़ने के लिए Money9 के सुपर ऐप को तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। वक्त है आपसे इजाजत लेने का। नमस्कार, शुभ रात्रि।